गतिविधि दो। एक डोरी लीजिए और उसे गेंद पर पूरी तरह लपेट दीजिए। बीच में कोई भी जगह छूटने ना पाए और ना ही डोरी एक दूसरे के ऊपर हो। आकृति तैंतीस देखिए। अगर हम इस डोरी से वृत्त बनाएँ जिसकी त्रिज्या गोले की त्रिज्या के बराबर हो तो आप पाएँगे कि हम ऐसे चार वृत्त बना पा रहे हैं। आकृति चौंतीस, जिसका क्षेत्रफल पाई आर वर्ग होगा। अतः गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर चार गुणित वृत्त का क्षेत्रफल बराबर फोर पाई आर वर्ग। इसलिए गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फोर पाई आर वर्ग वर्ग इकाई, जहाँ आर गोले की त्रिज्या है। तब एक अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल निम्नलिखित तरीके से प्राप्त किया जा सकता है। अर्धगोले के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणित गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो कोष्टक में फोर पाई आर वर्ग बराबर टू पाई आर वर्ग। अर्धगोले के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर टू पाई आर का वर्ग धन पाई आर का वर्ग बराबर थ्री पाई आर वर्ग वर्ग इकाई। अतः गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फोर पाई आर वर्ग वर्ग इकाई। अर्धगोले के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर टू पाई आर वर्ग वर्ग इकाई। अर्धगोले के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर थ्री पाई आर वर्ग वर्ग इकाई। गोले का आयतन। गोले का आयतन उसकी त्रिज्या के घन के समानुपाती होता है। जैसे जैसे त्रिज्या बढ़ती है, आयतन तेज़ी से बढ़ता है। आयतन का मान चार बटे तीन पाई आर के घात तीन द्वारा दिया जाता है।